Hi student, मैं विभूति नारायण आपके सामने आज INTERVIEW क्वेश्चन जो मैकेनिकल में पूछे जाते हैं वो देखेंगे। ये सीरीज अभी चलेगा। जो जो क्वेश्चन INTERVIEW में अक्सर पूछे जाते हैं हम वो क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आज हमारा टॉपिक है stress. Stress क्या होता है वो देखेंगे, stress कैसे फंक्शन करता है वो देखेंगे। तो stress क्या होता है? Stress इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स होता है। जब भी कोई ऑब्जेक्ट पे हम फोर्स लगाते हैं तो उसमें एक stress इंड्यूस्ड होता है जो कि मटेरियल के इनसाइड में इंड्यूस्ड होता है। ठीक है, तो देखिए stress क्या है। Stress is internal resistance of material offering against deformation. जब भी बॉडी पे हम एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे होते हैं तो यहाँ पर इनसाइड में एक अपोजिट फोर्स काम करता है जो कि मटेरियल के इनसाइड में वर्क करता है। यह अपोजिट फोर्स वर्क करता है। तो क्या होता है stress? Stress का सिंबल होता है इस तरह से, जिसको हम लोग सिग्मा बोलते हैं। stress क्या होता है? फोर्स बाय एरिया। ठीक है, जब भी हम फोर्स लगा रहे हैं और जितने एरिया में लगा रहे हैं, ये जो एरिया है हमारा, इस पे फोर्स लगता है। तो जब भी फोर्स, stress क्या होता है? Force by area. इसका यूनिट हम कैसे मेंशन करते हैं? Newton per metre square per mm square, और इसको मेगा पास्कल भी बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए होता क्या है, जब फोर्स ऑब्जेक्ट पे लग रहा होता है तो वो मटेरियल डिस्प्लेस होने लगता है, जिसको हम डेल्टा एक्स के नाम से बोलते हैं। ये डिस्प्लेसमेंट होता है फोर्स के लगने से। यहाँ पे फोर्स लग रहा है और मटेरियल एल लेंथ का था, अब डिस्प्लेस होके एल प्लस डेल्टा एक्स हो गया है। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट आया इसको डिफॉर्मेशन बोलते हैं। ये जो इतना डिस्प्लेसमेंट आया इसी को हम डिफॉर्मेशन बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो stress इंड्यूस होता है वो क्या होता है? ऑफर करता है अगेंस्ट डिफॉर्मेशन। डिफॉर्मेशन से बचने के लिए stress प्रोड्यूस होता है। ठीक है, और इसका यूनिट होता है हमारा न्यूटन पर mm स्क्वायर और या फिर मेगापास्कल। नेक्स्ट हम देखेंगे स्ट्रेन क्या होता है। ठीक है, ओके स्टूडेंट, तो स्ट्रेन क्या होता है? स्ट्रेन होता है डिफॉर्मेशन जब होता है बॉडी में, ठीक है, और जो ओरिजिनल लेंथ होता है हमारा ऑब्जेक्ट का और जो डिस्प्लेसमेंट होता है, अगर इसका रेशियो जब निकालते हैं हम लोग उसको बोलते हैं स्ट्रेन।
तो Strain क्या है? Strain change is displacement divide by the original length, यही हमारा Strain कहलाता है। तो जो चेंजेज होता है लेंथ में, ये सब अक्सर INTERVIEW में हमारे जो इंटरव्यूअर होते हैं वो क्वेश्चन पूछते हैं कि Strain क्या होता है। तो Strain एक्चुअली में क्या होता है, जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है बॉडी में विथ रिस्पेक्ट टू जो ओरिजिनल लेंथ है उसमें जो रेशियो आता है उसी को हम लोग Strain कहते हैं। Strain एरिया में जब हम किसी एरिया में इस तरह का सरफेस है, रेक्टेंगुलर स्लेब है हमारा, और यहाँ पर जो हमारा इसका विड्थ है, सपोज हमारा ये लेंथ है और ये हाइट है, तो हम लोग जब पैरेलली फोर्स लगाते हैं इसमें साइड में, ना कि परपेंडिकुलर। अभी जो हम यहाँ पर फोर्स दिखा रहे हैं वो परपेंडिकुलर फोर्स लग रहा है, और यहाँ पर क्या हो रहा है, पैरेलली फोर्स लग रहा है सरफेस पे। तो आप देखेंगे यहाँ इसका डिफॉर्मेशन कैसे होगा ऑब्जेक्ट का, इस तरह का ऑब्जेक्ट में डिस्प्लेसमेंट आएगा। ये जो थीटा है, ये थीटा भी हमें Stress को डिनोट करता है कभी कभी जब हम पैरेलली फोर्स लगाते हैं ऑब्जेक्ट में, ठीक है। तो ये सब INTERVIEW में कभी कभी पूछा जाता है। जब आप INTERVIEW में बैठते हो तो Strain क्या है, Stress क्या है और कैसे ये वर्क करता है ऑब्जेक्ट में, ठीक है।